हेलो दोस्तों, मैं हूं Sheela. Welcome back my new blog cooking with Sheela channel पर। तो कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे भी रहने चाहिए। सबको राधे राधे, बड़ों को सादर प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। तो मैं सुबह सुबह उठ के यहाँ पर आ गई हूँ। तो मैं ये जीरा और मेथी का वाटर बॉयल करके इसको पीऊँगी और इसमें मैं ये डाल रही हूँ, मैं एक पंच तुलसी आती है, ये आयुर्वेदिक तुलसी है जो बहुत सारी बीमारियों में कारगर है, इसका यूज किया जाता है। स्पेशली ये गैस के लिए तो रामबाण है, गैस आपको कभी बनेगी नहीं। इसका मैं किसी दिन अलग से वीडियो लाऊंगी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले उठते ही जी अजवाइन और मेथी का पानी पी रही हूँ, क्योंकि इस समय ये सारे पानी वगैरह पीना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। और मैं इस समय वर्कआउट नहीं कर पा रही हूँ बिल्कुल भी, मेरे लिए चलना मुश्किल भी है, तो वर्कआउट कहाँ से करेंगे। तो इसलिए मैं इस बत्तीस बार का फार्मूला यूज कर रही हूँ और आपको आज बताऊँगी कि कितना कारगर है मेरे पर और कितना नहीं। मैं कैसे मतलब बत्तीस बार का फार्मूला कैसे अप्लाई कर रही हूँ अपने ऊपर, क्या खा रही हूँ, कैसे वेट लूज कर रही हूँ। मेरा जो है, मैंने वेट तो नहीं किया था पहले, पर मेरा ढाई से तीन के जी वेट लूज हुआ है इसी पंद्रह दिन में। तो इसीलिए मैंने सोचा आपके साथ ये वीडियो मुझे ज़रूर शेयर करना चाहिए। और यहाँ पर मैं बच्चे वगैरह को मैंने नाश्ता वगैरह बना के भेज दिया था, बच्चे स्कूल चले गए थे। उसके बाद मैं बिस्तर चेंज कर रही थी, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं बिस्तर वगैरह नहीं धो रही हूँ और मतलब घर के काम ठीक से नहीं कर रहे हैं, तो ये सब गंदे थे, तभी मैंने इसको चेंज किया। उसके बाद मैं लगा रही हूँ पूरे घर में झाड़ू पोछा करूँगी, तो क्योंकि मैं सारा काम लगातार कंटिन्यू एक साथ नहीं कर सकती हूँ, बस थोड़ा सा करती हूँ फिर लेटती हूँ फिर करती हूँ, क्योंकि कंडीशन मेरी हाँ कुछ बेटर हुई है पर उतनी अच्छी नहीं है और मुझे वेट लॉस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। तो इसीलिए मैं अभी बत्तीस बार का फार्मूला यूज करके ट्राई कर रही थी। तो मैंने सोचा मुझे क्या रिजल्ट मिले नहीं मिले आपके साथ शेयर करती हूँ। और यहाँ पर मैं खिड़की वगैरह पे यहाँ पे सब जाले लग गए थे, तो मैं एक साथ तो नहीं पर एक एक जहाँ पे झाड़ू लगाती जा रही हूँ जो मुझे ज़्यादा दिख रहा है, बाहर बाहर का मारती जा रही हूँ कि हल्का फुल्का साफ़ हो जाए, क्योंकि घर मेरा बहुत ज़्यादा गंदा है और अभी भी गंदा है, क्योंकि मैंने सफाई जैसे करनी चाहिए वैसे मैंने सफाई नहीं की है। सिर्फ नॉर्मली झाड़ू पोछा करती हूँ, कभी पोछा लगाती हूँ कभी नहीं लगाती हूँ। और हाँ, अगर आपका वेट अभी से ज़्यादा है तो प्लीज़ इस फार्मूलों को या फिर जैसे मैं कर रही हूँ, मैं कैसे अपना वेट मैनेज कर रही हूँ, इसको ज़रूर अप्लाई करना। उसके बाद मैं झाड़ू वाड़ू लगा के हाथ मुँह धो के उसके बाद मैं पी रही हूँ यहाँ पर अनार का जूस। तो ये एक गिलास अनार का जूस मैं ले रही हूँ।
अलग अलग डे पे अलग अलग जूस लेती हूँ। आज अनार का जूस ले रही हूँ। बाकी मैं आपके साथ आगे अगर बोलोगे अच्छा रिजल्ट आएगा तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि मैं क्या ले रही हूँ, क्या नहीं ले रही हूँ और कैसे मैं अपना बिना एक्सरसाइज के एक भी एक्सरसाइज मैं नहीं कर रही, ना भी कोई वर्कआउट कुछ भी, फिर भी मेरा वेट अच्छे से नीचे जा रहा है, गिर रहा है, मेरा वेट कम हो रहा है, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और हाँ, मैं प्रॉपर डाइट भी ले रही हूँ। अगर आपको चाहिए होगा तो मैं डाइट भी आपके साथ अपनी शेयर करूँगी कि कब क्या ले रही हूँ, जिससे मेरा वेट आसानी से गिर भी रहा और चेहरे पे भी, स्किन पे भी मेरे अच्छा ग्लो आ रहा है। और यहाँ पर मैं लेटी हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इतना काम करने के बाद थक गई थी मैं, मुझे भी नहाना था, पर उससे पहले मुझे आराम मतलब जो है करना था कि ज़रूरी था, उस मैं नहा नहीं सकती थी। अभी यहाँ मैं मॉर्निंग की मेडिसिन ले रही हूँ क्योंकि जो कंडीशन है मेरी मेडिसिन से मुझे थोड़ा सा इतना जल्दी उठ पाई हूँ, नहीं तो शायद अभी मैं बिस्तर पे ही रहती। तो मैं यहाँ पर एलोपैथिक और आयुर्वेदिक दोनों मेडिसिन स्टार्ट की हूँ, क्योंकि मतलब आयुर्वेद होता है ना जो वो नुकसान नहीं करता, अगर आपको फ़ायदा नहीं करेगा तो नुकसान नहीं करेगा। और आयुर्वेदिक चीज़ें क्या होती है, बीमारी को जड़ से ख़त्म करती हैं।
तो दोस्तों अभी मैं नहा चुकी हूँ, पूजा भी कंप्लीट हो गई मेरी। अभी बनाना है मुझे लंच, तो देखते हैं लंच में क्या बनाते हैं। और क्योंकि हो सकता है वही बनाएंगे जो मैं भी खा सकूं और बच्चे भी खा सकें, तो वही बना लेते हैं। क्योंकि ज़्यादा ताम झाम इस समय मैं नहीं कर पा रही हूँ। पता है जैसे आपको कि ज़्यादा काम मैं नहीं कर पा रही हूँ, लेट लेट के तो मैं काम करती हूँ। यह पहले से बेटर है, कर ले रही हूँ जो भी है। और ये मेरे पीछे देख सकते हो कि कितने सारे कपड़े मुझे फोल्ड करने हैं, ढेर सारे कपड़े लगे हैं फोल्ड करने के लिए। पर पहले खाना बना लूँगी तो उसके बाद फिर फोल्ड करूँगी। इनको निकाल के मैंने रख लिया है फोल्ड करने के लिए। तो चलिए बनाते हैं लंच। लंच में देखते हैं क्या बनाते हैं।
और ना मैं नहाने के बाद एक रोटी और भिंडी की सब्ज़ी टिफ़िन के लिए बनाया था बच्चों को, उसको चबा चबा के मैंने अच्छे से खा लिया था। यहाँ पर मैं बना रही हूँ पालक पनीर, तो वहाँ पे मैंने जीरा, हींग, लहसुन, मिर्ची डाल दिया है, उसके बाद कटा हुआ प्याज डाल दिया है। और इसको मैं बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही कम तेल में, आप देख सकते हो सरसों का तेल लिया मैंने बनाऊंगी क्योंकि मुझे भी खाना है। तो प्याज पकने के बाद यहाँ पर एक मात्र टमाटर डाल दिया था मैंने, क्योंकि बच्चों को भी खाना था और मुझे टमाटर मना है, तो एक टमाटर छोटा सा डाला था। यहाँ पे धनिया, लाल मिर्च, हल्दी और गरम मसाला, यही रेगुलर मसाले थोड़े थोड़े से डालूंगी, इनको भून लूँगी पानी डाल के हल्का सा। और पनीर अच्छा बनेगा, पालक पनीर बना रही हूँ तो टेस्टी बनेगा, पर बहुत ही कम मसालों से बना है। और यहाँ पर मैं पालक ना जो है वो बॉयल करके इसको ब्लांच करके पीस के रख लेती हूँ, ताकि मुझे जब भी ज़रूरत लगे तब मैं इसको यूज कर सकूँ। और ऐसे पालक रुकता भी नहीं, आपको पता है ख़राब हो जाता, पर ऐसे रखने से आप जो है पालक को फ्रिज में स्टोर करके रख लो तो रुकता है कई दिनों तक। तो यहाँ पर मेरा पालक पनीर जो है तैयार होने वाला है, यहाँ पर बॉयल हो चुका, अब डाल दूँगी पनीर। तो ये होममेड पनीर है, इसको मैंने घर में बनाया हुआ है, बाज़ार के इस समय मैं कुछ भी नहीं ले रही हूँ।
क्योंकि मुझे जो भी खाना है अच्छा और healthy खाना है। तो ये बनकर मेरा खाना तैयार हो गया है और लंच की थाली है हमारी, ये जो रोटियां आपको दिख रही हैं जौ की रोटियां हैं, मैं गेहूं नहीं ले रही हूँ इस समय। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं सैलेड खाऊंगी। तो जो भी आपको खाना है, 32 bar ka Formula ये है कि आप जो भी खाते हो उसको अच्छे से चबा चबा के खाइए, क्योंकि जब कोई भी चीज़ अच्छे से चबा चबा के खाते हो तो आपके मुंह में ही पानी हो बन जाती है। तो जो भी हम खाते हो डाइजेस्ट होने में बहुत ही आसानी होती है। और हाँ, अगर आप फिट हैं, आपको कोई प्रॉब्लम कोई बीमारी नहीं है, तो आप एक्सरसाइज या मॉर्निंग वॉक ज़रूर करें। मैं नहीं कर सकती फिर भी मैं अपना वेट अच्छा खासा लूज कर रही हूँ। तो क्योंकि आज की लाइफ स्टाइल ना बहुत ही ख़राब हो चुकी, पहले की लाइफ स्टाइल के अकॉर्डिंग बहुत चेंज है आजकल की लाइफ स्टाइल। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ ये पतंजलि का काढ़ा है जिन्हें भी मैं आजकल ले रही हूँ। और ये अपने आप नहीं ले, क्योंकि पतंजलि बहुत सारे बहुत तरह के काढ़े आते हैं। ये मुझे डॉक्टर ने, पतंजलि के डॉक्टर ने ही रिकमेंड किया है। तो इसको भी मैं शाम सुबह खाली पेट ले रही हूँ। ये जो मुझे मतलब बहुत अच्छा फील होता है इसको लेने के बाद।
और उस
उसके बाद मैं खाना खा के सो गई थी एक डेढ़ घंटे के लिए। ये शाम का इवनिंग का समय है, तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ चाय जो बिना चीनी के है और दो टोस्ट सिर्फ खाऊंगी। यहाँ पर बहुत ज़्यादा हम शाम को नहीं खा रहे हैं। उसके बाद हम डिनर में ले रहे हैं। डिनर को मैंने बच्चों के लिए अलग से खाना बना दिया था। उसके बाद मैं अपने लिए यहाँ पर मैं सूप बनाई हूँ। तो ये वेजिटेबल सूप है और ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था, तो डिनर में बहुत healthy ऑप्शन है सूप का। अगर रेसिपी चाहिए तो मैं आपको दे दूँगी।
और।
हाँ, अगर वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो एक लाइक कर दो। जो लोग नए हो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से आपका कुछ नहीं जाएगा, पर आपका एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे बहुत मोटिवेशन देता है, मुझे आगे काम करने की हौसला देता है। तो please like subscribe my channel and share भी करो। तो तब तक के लिए bye, take care and thank you.